हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आपके फ़ोन पर कॉल आ ही नहीं रहा है और Na Hi Aa Raha Hai, आप किसी को कॉल भी नहीं कर पा रहे हैं और आपको कोई यहाँ पे कॉल नहीं कर पा रहा है, तो इस प्रॉब्लम को यहाँ पे आप लोग कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज़ इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आप लोग अपने फ़ोन में फ़्लाइट मोड को एक बार इनेबल कर दीजिए, उसके बाद आपको दोबारा से उसको डिसेबल करना है। तो ऐसा करने से दोस्तों अगर आपके फ़ोन पर नेटवर्क नहीं रहता है तो वो जो है नेटवर्क आ जाता है आपके फ़ोन पर। तो आप लोग इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों को अपने फ़ोन पर सेटिंग को ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को मैनेज एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इस तरीके से डायलर लिखना है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ डायलर करके। तो इस तरीके से आपको कंटेक्ट लिख लीजिए आप लोग। यहाँ पे फिर भी कंटेक्ट लिखेंगे तो आपके सामने कंटेक्ट एंड डायलर का एप्लीकेशन मतलब कि ये जो ऑप्शन है वो आएगा। यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोग स्टोरेज पे जाइए और यहाँ पे आपको उसका जो डेटा है वो यहाँ पे क्लियर कर देना है। यहाँ पे क्लियर डेटा पे क्लिक करिए और क्लियर कैचे कर दीजिए। तो इस तरीके से आप लोग क्लियर कैचे करिए। उसके बाद यहाँ पे आपको ऐप परमिशन पे क्लिक करना है। ऐप परमिशन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कॉल लॉग का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग यहाँ पे इसको अलाउ कर दीजिए, यानी कि आपको उसका परमिशन दे देना है। तो इस तरीके से आप लोग फ़ोन का परमिशन भी दे दीजिए और कंटेक्ट का परमिशन भी दे दीजिए। तो आपको सभी परमिशंस को अलाउ कर देना है। तो उसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन पर ये जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।